प्रश्णी ये है कि जो इंटरिम रिपोर्ट जब आये थी सरकार के पास 6-8 महीने पहले उस समय जब सरकार ने रिप्लाई किये थे तब तो डिफेंस किया था हर सीएजी ऑब्जेक्शन पर हर करफशन के मामले पर सरकार ने पहले अपना बचाव किया है सीएजी के सामने और जब उनकी एक नहीं चली सरकार की, दिली सरकार की एक नहीं चली, मंत्रियों के साइं से डिफेंसिव पोश्चर लिए गए, बचाव किये गए तब एक नहीं चली, तब अब घडियाली यासू बाहरे हैं और जन्ता के के बीच में भ्रह्म पैदा करनी कुछ करें जो राशन FCI के गोडाउन से उठा है वहां तक केंदर सरकार की जिम्मेदारी थी उसके बाद दिल्ली सरकार ने दिल्ली की राशन की दुकानों तक पहुचाना था लेकिन आज जो दिल्ली की सरकार ने राशन की ढुलाई की FCI के जोडाउन से और फियर प्राइस शॉप तक उस पर घपला हुआ है इसका जवाब तो मुख्यमंत्री को देना पड़ेगा